Conventional electric locomotive में लगे Relay की विस्तृत जानकारी मिलेगी। बने रहिए हमारे साथ, में होगा हर समस्या का समाधान। Q30 यह एक low volt and no volt relay है। यह एक प्रोटेक्शन Relay के रूप में कार्य करता है। इसकी मुख्य कार्य Arno Convertor और Auxiliary Motors को लो वोल्टेज की स्थिति में जलने से बचाना होता है। जब तक लोको एनर्जाइज रहता है, ये Relay एनर्जाइज बना रहता है, क्योंकि ये एनर्जाइज रहकर Q town four relay को एनर्जाइज रखता है। यह Relay पैनल पर लगा रहता है। Q20 यह ट्रैक्शन मोटर का ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन Relay है। यह एक वोल्टेज Relay है। जब ट्रैक्शन मोटर को एक निश्चित सीमा से अधिक वोल्टेज दिया जाता है, तब यह Relay एनर्जाइज होकर नॉच रिग्रेस करा देता है। कुछ लोको में LSOV lamp signal over volt की लाल बत्ती भी जलने लगती है और सन बजर भी बजने लगता है। यह H T C two K B A three panel में लगा रहता है। क्यू डी इसे करंट डिफरेंशियल Relay कहा जाता है। लोको में दो क्यू डी Relay लगे हुए हैं, क्यू डी वन एवं Q D two. Q D one traction motor two एवं ट्रैक्शन मोटर थ्री के बीच होता है, जबकि Q D two traction motor four एवं ट्रैक्शन मोटर फाइव के बीच लगा हुआ है। आई relay Q D one H T C one B A one में तथा Q D two H T C two में लगा हुआ है। जब किसी कारण से इन दोनों ट्रैक्शन मोटर के बीच 125 एम्पियर करंट का अंतर हो जाता है, तब क्यू डी वन या क्यू डी टू एनर्जाइज होकर Relay Q forty eight को एनर्जाइज कर देता है, जिससे अपने आप नॉच रीग्रेस होने लगता है। साथ में एल एस पी की बत्ती भी जलती है। ऐसा लोको के चक्कों के स्लिप करने पर होता है। Relay क्यू डी वन और क्यू डी टू जब एनर्जाइज होती है तो ये क्यू फोर्टी एट को एनर्जाइज करती है। Relay क्यू फोर्टी एट तीन कार्य करने लगती है। एक, एल एस पी लैंप को जलाएगी। दो, Relay q51 के द्वारा नॉच घटाएगी। तीन, पांच सेकंड तक सेंडर के द्वारा बालू गिराएगी। क्यू सी वी ए आर यह एक वोल्टेज Relay है। इसके दो भाग होते हैं, एक Q C V A R A C और दो Q C V A R D C. Arno Convertor के सही कार्य करने पर पहले Q C V A R A C energise हो जाता है, फिर Q C V A R A C की सहायता से Q C V A R D C भी एनर्जाइज होकर L S C H R lamp को बुझाती है।
इसका मुख्य कार्य Arno Convertor के काम की जांच करना होता है। यदि किसी कारण से Arno Convertor काम करना बंद कर दे तो यह डी एनर्जाइज होकर मैन सर्किट ब्रेकर डीजे को ट्रिप करा देती है। यह Relay पैनल पर लगा होता है। QCVARAC एवं QCVARDC दोनों एक साथ लगे रहते हैं। बाईं तरफ QCVARDC जबकि दाईं तरफ QCVARAC रहता है। QOP1 यह पावर सर्किट के ब्लॉक नंबर वन का अर्थ फॉल्ट Relay है। जब किसी कारण से पावर सर्किट के ब्लॉक नंबर वन में अर्थ फॉल्ट की घटना होती है, तब यह Relay एनर्जाइज होकर डीजे ट्रिप करा देता है। यह एक safety relay के रूप में भी कार्य करता है। ऐसी अवस्था में इस Relay में एक रेड टारगेट गिर जाता है। इस Relay को बाईपास करने के लिए एक नाइफ स्विच HQOP1 लगा हुआ है। इसके दो पोजीशन होते हैं, ऑन एंड ऑफ। जब तक यह ऑन पोजीशन में रहता है तब तक यह Relay सर्विस में रहता है, किंतु नाइफ स्विच को ऑफ पोजीशन में रख देने से यह Relay काम से अलग अर्थात बाईपास हो जाता है। यह Relay पैनल पर लगा हुआ है। Relay QOP2 यह एक safety relay है। यह पावर सर्किट के ब्लॉक नंबर टू का अर्थ फॉल्ट या बैंडिंग Relay है। जब किसी कारण से ब्लॉक नंबर टू में अर्थ फॉल्ट या बैंडिंग की घटना होती है, तब यह Relay एनर्जाइज होकर डीजे ट्रिप करा देता है और ब्लॉक नंबर टू की सुरक्षा हो जाती है। जब यह Relay एनर्जाइज होता है तो इसका लाल टारगेट गिर जाता है। इसका बाईपास स्विच HQOP2 है। यह Relay पैनल पर है। QRSI1 यह सिलिकॉन रेक्टिफायर ब्लॉक नंबर वन का प्रोटेक्शन Relay है। जब किसी कारण से पावर सर्किट के ब्लॉक नंबर वन में ओवर करंट होती है, तब यह Relay एनर्जाइज होकर अपना अपर इंटरलॉक एम्प्टी डीजे ब्रांच से हटा देता है, जिससे डीजे ट्रिप कर जाता है और लोको की सुरक्षा हो जाती है। यह Relay पैनल पर लगा होता है। QRSI2 यह सिलिकॉन रेक्टिफायर ब्लॉक नंबर टू का प्रोटेक्शन Relay है। यह एक safety relay है।
जब किसी कारण से पावर सर्किट के ब्लॉक नंबर टू में ओवर करंट की घटना होती है, तब यह Relay एनर्जाइज होकर अपना अपर इंटरलॉक MTDJ branch से हटा लेता है, जिससे डीजे ट्रिप कर जाता है और लोको की सुरक्षा
हो जाती है। ये Relay पैनल पर लगा होता है। ये एक करंट Relay है। QLM ये मेन ट्रांसफार्मर का ओवर करंट प्रोटेक्शन Relay है। ये एक safety relay है। इसका करंट ट्रांसफार्मर TFILM है, जो रूफ बुशिंग में लगा हुआ है। जब किसी कारण से मेन ट्रांसफार्मर में ओवर करंट की घटना होती है, तब ये Relay एनर्जाइज होकर अपना अपर इंटरलॉक MTDJ branch से हटा लेता है, जिससे डीजे ट्रिप कर जाता है और मेन ट्रांसफार्मर लोको की सुरक्षा हो जाती है। जब ये एनर्जाइज होता है, तब इसमें लाल टारगेट दिखने लगता है। ये मशीनिकली लॉक होता है, अर्थात जब तक इसका लाल टारगेट दिखता रहेगा तब तक MTDJ branch में कट रहेगा और डीजे बंद नहीं होगा। इसलिए इसके टारगेट को रीसेट करना अनिवार्य है। जब तक इसके टारगेट को रीसेट नहीं किया जाएगा तब तक MTDJ branch में कनेक्शन हटा रहेगा। ये Relay पैनल पर लगा रहता है। QOA ये ऑक्सिलरी सर्किट का अर्थ फॉल्ट या बॉन्डिंग Relay है। ये एक safety relay है। जब किसी कारण से ऑक्सिलरी मोटर, Arno Convertor अथवा किसी अन्य उपकरण में अर्थ फॉल्ट या बॉन्डिंग की घटना होती है तो ये Relay एनर्जाइज होकर डीजे ट्रिप करा देता है और लाल टारगेट दिखाने लगता है। इसका बाईपासिंग स्विच HQOA है। QOA relay panel पर लगा हुआ है और एक वोल्टेज Relay है। QLA ये ऑक्सिलरी सर्किट का ओवर करंट प्रोटेक्शन Relay है। ये भी एक safety relay है। जब किसी कारण से ऑक्सिलरी सर्किट में ओवर करंट की घटना होती है तब ये एनर्जाइज होकर डीजे ट्रिप करा देता है। इसके एनर्जाइज होने पर लाल टारगेट दिखने लगता है। ये Relay पैनल पर लगा होता है। Q44 ये GR का हाफ नॉच प्रोटेक्शन Relay है। जब किसी कारण से GR किसी दो नॉच के बीच फंस जाता है तब ये Relay डी एनर्जाइज होकर डीजे ट्रिप करा देता है, जिससे GR की सुरक्षा हो जाती है। ये भी Relay पैनल पर लगा होता है। इस Relay में 6 सेकंड का टाइम लेग दिया गया है। अगर दो नॉच के बीच में सीबी 6 सेकंड से अधिक समय तक GR का रोलर फंस जाता है तब Q44 D energise हो जाता है। जब तक लोको रहता है तब तक Q44 energise बना रहता है, किंतु जैसे ही ये डी एनर्जाइज होता है 0.6 सेकेंड के बाद डीजे ट्रिप कर जाता है। Q46 ये जीआर का फुल नॉच का प्रोटेक्शन Relay है। जब एमपी ओ पर रहता है और जीआर किसी पूर्ण नॉच पर फंस जाता है, जब ये Relay एनर्जाइज होकर डीजे ट्रिप करा देता है, जिससे जीआर की सुरक्षा हो जाएगी। ये Relay पैनल पर लगा होता है। Relay Q118 ये Relay Auxiliary Motors का प्रोटेक्शन Relay है। बैटरी स्विच ऑन करने के साथ ही साथ ये Relay एनर्जाइज हो जाता है। ये एक टाइम लैग Relay है जिसमें 5.6 सेकेंड का टाइम लैग होता है जब इससे संबंधित कोई ऑक्सिलरी मोटर MVMT1, MVMT2, MVRH, MVSL1, MVSL2, MPH और उसकी Relay आरनो और उसकी Relay में कोई खराबी होने से काम नहीं करते हैं, तब ये Relay 5.6 सेकेंड के पश्चात डी एनर्जाइज होकर डीजे ओपन कर देता है। Relay Q119 ये कंप्रेसर के अनलोडर वॉल्व की यूएल Relay है। कंप्रेसर के कॉन्टेक्टर के खुले रहने पर ये Relay एनर्जाइज होकर अनलोडर वॉल्व के एग्जॉस्ट पोर्ट को खोल देती है। ये एक टाइम लैग Relay है, इसमें पाँच सेकंड का टाइम लैग रहता है। ये कंप्रेसर को ऑफ लोड पर स्टार्ट कराता है। ये Relay पैनल पर लगा है। QRS train parting protection relay गाड़ी चलाते समय इस Relay को एनर्जाइज रहना चाहिए, क्योंकि इसके एनर्जाइज रहने पर ही नॉच का प्रोग्रेशन रिग्रेशन संभव होता है। यदि बीपी प्रेशर 2.0 केजी पर सेंटीमीटर से कम हो जाती है तो क्यूआरएस Relay डी एनर्जाइज होकर Relay Q1 को एनर्जाइज कर देती है। Relay Q1 auto regression relay जब किसी कारण से ट्रैक्शन मोटर में ओवर वोल्टेज होने, व्हील स्लिप होने पर, बीपी प्रेशर 2.0 केजी पर सेंटीमीटर से ज़्यादा गिरने पर या ऑटो फ्लैशर लाइट जलने पर ये Relay एनर्जाइज होकर नॉच को घटाती है और शून्य तक ले जाती है, जिससे लोड पार्ट होने से बच जाती है। Q.2 ये नॉच बाय नॉच प्रोग्रेशन एवं रिग्रेशन Relay है। ये एक एक करके नॉच को उठाता है। इससे ट्रेन पार्ट नहीं हो पाती है और जीआर के फंसने की संभावना नहीं रहती है। ये भी जीआर की सुरक्षा करता है। ये Relay पैनल पर लगा होता है। Q49 ये जीआर का सिंक्रोनाइजिंग Relay है। इसका मुख्य काम मल्टी यूनिट लोको के लिए रहता है। जब किसी कारण से मल्टी यूनिट के दो लोको में से किसी एक का नॉच फंस जाता है, तब नॉच फंसे हुए लोको का Q49 relay energise हो जाता है। इससे प्रभावित लोको का Q52 relay भी एनर्जाइज हो जाता है और अंत में दूसरे लोको का नॉच प्रोग्रेशन बंद हो जाता है। इस प्रकार दोनों लोको में समान नॉच बनाए रखना Q49 relay की जिम्मेदारी है। ये Relay पैनल पर लगा होता है। अकेले लोको में इस Relay की कोई भूमिका नहीं है।
Q48 इस Relay को व्हील स्लिप Relay कहा जाता है। जब किसी कारण से व्हील स्लिप की घटना होती है तो Q48 energise होकर LSP की बत्ती को जला देता है। इसके साथ ही साथ ये Relay एनर्जाइज होकर ऑटोमेटिकली नॉच रिग्रेशन कराता है, क्योंकि ये Relay q51 को एनर्जाइज कर देता है तथा ऑटोमेटिकली सैंडिंग भी कराता है। इस कारण रेल लाइन पर ड्राई सैंड भी गिरने लगता है और व्हील स्लिप की घटना रुक जाती है। ये Relay पैनल पर लगा हुआ होता है। Q50 इस Relay को ट्रैक्शन और ब्रेकिंग का कंट्रोल Relay कहा जाता है। इस Relay की शाखा पर दोनों रिवर्सर एवं तीनों सीटीएफ का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट बैठता है। यदि उपरोक्त में से कोई भी एक उचित दिशा में सेट नहीं हो पाते हैं, Relay Q50 energise नहीं हो पाएगा और LSP की बत्ती भी नहीं बुझेगी। इससे नॉच नहीं उठेगा और टोटल लूज का संकेत प्राप्त होगा। ये Relay पैनल पर लगा होता है। Q100 ये ऑक्सिलरी मोटर के कॉन्टैक्टर का कंट्रोल Relay है। इस Relay के एनर्जाइज होने पर ऑक्सिलरी मोटर के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉन्टैक्टर बंद हो जाते हैं। इसलिए लोको के एनर्जाइज होने पर इस Relay का एनर्जाइज होना आवश्यक होता है, अन्यथा कॉन्टैक्टर वाले सहायक मोटर जैसे कंप्रेसर MVMT1, MVMT2 और MVRA हीट्स का चलना संभव नहीं होगी। ये Relay पैनल पर लगा होता है। Relay q120 ये relay alarm chain pulling ACP circuit से संबंधित है। ACP का साथ ये एनर्जाइज होकर ऑडियो विजुअल संकेत देता है। इसमें टोडम लैग होता है। ये Relay पैनल पर लगा होता है। q45 ये डीजे का रीसेटिंग Relay है। ये एनर्जाइज होकर डीजे को बंद कराता है। ये BLRDJ और BP2DJ को दबाने पर एनर्जाइज होता है। ये हमेशा एनर्जाइज नहीं रहता है। BLRDJ और BP2DJ को छोड़ने के साथ ही ये Relay डी एनर्जाइज हो जाता है। ये Relay पैनल पर लगा होता है। QTD105 ये एक ऑन टाइप का time lag time delay relay है। इसका टाइम
लैग 5 सेकंड का होता है। इसका कार्य MVRH एवं MVMT1 के स्टार्ट होने में 5 सेकंड का समय अंतराल उत्पन्न कराना होता है, जिससे RO में स्टार्टिंग करंट बहुत ज़्यादा न हो। ये कैप 2 के पीछे सहायक चालक के तरफ कॉरिडोर नंबर 1 में लगा रहता है।
QTD 106 ये भी QTD 105 की तरह टाइम डिले Relay है। इसका कार्य MVMT1 एवं MVMT2 के स्टार्ट होने में 5 सेकंड का समय अंतराल उत्पन्न कराना होता है। ये समय अंतराल 5 सेकंड का होता है। ये Relay QTD 105 के नीचे स्थित होता है। QTD 106 ये भी QTD 105 की तरह टाइम डिले Relay है। इसका कार्य MVMT1 एवं MVMT2 के स्टार्ट होने में 5 सेकंड का समय अंतराल उत्पन्न कराना होता है। ये समय अंतराल 5 सेकंड का होता है। ये Relay QTD 105 के नीचे स्थित होता है। Relay QWC ये वेट कंपनसेशन अथवा वेट ट्रांसफर Relay के नाम से जाना जाता है। इस Relay को एनर्जाइज करने के लिए एक toggle switch ZQWC driving desk पर लगा होता है। इस स्विच को 0 से 1 नॉच तक ऑन कर देना चाहिए, अन्यथा QWC Relay energise नहीं होगा। QWC energise होकर केवल तीन ट्रैक्शन मोटर्स के केमिक
शंटिंग कॉन्टैक्टर को बंद कराता है, जिससे संबंधित ट्रैक्शन मोटर का फील्ड कमजोर होता है और संबंधित आर्मेचर का टॉर्क बढ़ जाता है। इस कारण व्हील स्लिप की घटना रुक जाती है। इस प्रकार स्टार्टिंग के समय व्हील स्लिपिंग होने पर यदि ZQWC switch को सही स्थिति में ऑन कर दिया जाए तो व्हील स्लिप की घटना को रोका जा सकता है। ZQWC switch केवल गुड्स लोको में लगा हुआ होता है। Relay QE यह DBR side का safety relay है। जब किसी कारण से ATFEX अथवा ट्रैक्शन मोटर के इंडक्टर में ओवर करंट की घटना होती है, तब यह Relay एनर्जाइज होकर ब्रेकिंग नॉच को रिग्रेस करा देता है, जिससे इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग फोर्स समाप्त हो जाता है। यह Relay पैनल पर लगा होता है। Relay QF1 यह DBR side का safety relay है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए वीडियो को कर दीजिए लाइक और और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। Thanks दोस्तों।